नमस्कार, मैं हूं दिव्या। Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Holi पर्व को लेकर स्वास्थ्य विभाग अलर्ट। Bihar के जिले में कई सरकारी स्कूल की मान्यता हुई रद्द। सीट बंटवारे से पहले आरजेडी के सिंबल देने पर कांग्रेस ने दिया बयान। चिराग पासवान ने पशुपति पारस को लेकर दिया बयान। सिक्योरिटी को चकमा देकर विराट कोहली से मिलने पहुंचा फैन। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Holi पर्व को लेकर स्वास्थ्य विभाग अलर्ट। Holi पर्व को लेकर स्वास्थ्य विभाग alert मोड पर है। Bihar के कई जिलों में आज भी Holi का त्योहार मनाया जा रहा है। इसी कड़ी में Holi को लेकर स्वास्थ्य विभाग को alert मोड पर रखा गया है। Patna स्थित PMCH IGIMS Emergency में डॉक्टरों की तैनाती की गई है। इसमें तैनात जूनियर डॉक्टरों के साथ वरीय चिकित्सकों को भी अलर्ट रहने का आदेश दिया गया है। PMCH और IGIMS में 24 घंटे control room में कार्य किए जा रहे हैं। बताया जाता है कि अस्पताल में Holi को लेकर पांच बेड आपातकाल के लिए सुरक्षित हैं। जिलों के पीएचसी में डॉक्टरों और paramedical staff की छुट्टी रद्द है। वहीं इमरजेंसी के लिए helpline number भी जारी किया गया है। PMCH Indira Gandhi आकस्मिक इकाई का नंबर शून्य छह एक दो दो तीन शून्य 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 आठ शून्य है और PMCH मेडिकल इमरजेंसी नंबर शून्य छह एक दो दो तीन शून्य शून्य एक सात सात है। PMCH पूछताछ केंद्र शून्य छह एक दो दो तीन शून्य दो दो छह छह, PMCH control room number शून्य छह एक दो दो तीन शून्य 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 आठ शून्य, IGIMS नौ चार सात तीन एक नौ एक आठ शून्य सात और टेलीफोन नंबर शून्य छह एक दो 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 नौ सात शून्य नौ नौ या दो दो नौ सात छह तीन है। Patna एम्स अस्पताल नौ चार सात शून्य सात शून्य दो एक आठ चार, टेलीफोन नंबर शून्य छह एक दो दो चार पाँच एक शून्य सात शून्य और न्यू गार्डनर रोड अस्पताल आठ पाँच दो एक आठ छह एक शून्य दो शून्य है। Bihar के कई जिलों को मौसम विभाग ने बारिश को और ठनका को लेकर किया अलर्ट। Bihar के कई जिलों को मौसम विभाग ने बारिश और ठनका को लेकर अलर्ट किया है। इन जिलों के लिए विभाग की ओर से येलो अलर्ट जारी किया गया है और इन्हें सावधान रहने की अपील की गई है। इसमें पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, अररिया, सुपौल, मधुबनी, सीतामढ़ी, किशनगंज, पूर्णिया शामिल है। इसके अलावा अन्य जिलों में मौसम साफ रहने की संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार एक चक्रवाती परिसंचरण उत्तर पूर्व असम और उसके आसपास है। वहीं एक ट्रफ रेखा उत्तर पूर्व मध्य प्रदेश के साथ ही क्षोभ मंडल स्तर पर दक्षिण पूर्व स्तर पर बनी हुई है। इसी कारण अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम आदि राज्यों के साथ ही Bihar में भी बारिश की आशंका जताई गई है। Bihar के जिले में कई सरकारी स्कूल की मान्यता हुई रद्द। Bihar के नवादा जिले में Bihar विद्यालय परीक्षा समिति ने 21 अनुदानित हाई स्कूलों की मान्यता को रद्द कर दी है। इस संबंध में पत्र जारी किया गया है। इसके बाद इन स्कूलों में हड़कंप मच गया है। दरअसल इन स्कूलों में शिक्षा विभाग ने मूलभूत सुविधाओं समेत अन्य चीजों को लेकर जांच कराई थी। इसमें कई प्रकार की त्रुटि सामने आई थी। इसके बाद शिक्षा विभाग की ओर से एक्शन लिया गया है और इन स्कूलों की मान्यता रद्द कर दी गई है। वहीं विद्यालयों में पढ़ने वाले छात्रों के नाम बगल के सरकारी स्कूलों में टैग कर दिए गए हैं। मान्यता रद्द होने वाले स्कूलों के सारे शैक्षणिक कार्य अब टैग किए गए हैं, स्कूल में ही होंगे। इस कारण इन स्कूलों में पढ़ रहे विद्यार्थियों को कोई भी परेशानी नहीं होगी। Patna में कई संपत्तियों की खरीद बिक्री पर प्रतिबंध। Patna में करीब 400 संपत्तियों की खरीद बिक्री पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। बकायेदारों को 31 march के बाद प्रॉपर्टी टैक्स देने पर जुर्माना लगेगा। Patna नगर निगम ने खरीद बिक्री पर प्रतिबंध का नोटिस चस्पा चिपका दिया है और इन्हें बकाया चुकाने के लिए 31 march तक का समय दिया गया है। अगर 31 march तक ये टैक्स नहीं चुकाते हैं तो इन्हें जुर्माना भरना पड़ेगा। पेनल्टी के तौर पर इन्हें एक दशमलव पाँच प्रतिशत की अतिरिक्त राशि का भुगतान करना होगा। लोगों को आसानी से इसको लेकर 31 march रविवार के दिन भी Patna नगर निगम के सभी काउंटर खुले रहेंगे। इसके अलावा निगम के आधिकारिक portal H T T P S W W W dot P M C dot Bihar dot G O V dot I N slash home dot A S P X पर घर बैठे संपत्ति का भुगतान किया जा सकता है। Holi पर शिक्षकों के स्कूल आने के आदेश पर शिक्षक संघ ने जताई नाराजगी। Holi पर शिक्षकों के स्कूल आने के आदेश पर शिक्षक संघ ने नाराजगी जताई है। शिक्षक संघ ने कहा है कि Holi के दिन विद्यालय में कई शिक्षक ट्रेनिंग लेने आ रहे हैं। इधर कई शिक्षक ऐसे हैं जो अपने परिवार बच्चों को छोड़कर Holi की खुशी को भूलकर स्कूल में ही सारा समय बिता रहे हैं। इस पर शिक्षक महासंघ ने महासचिव शशि सुमन ने लोकल न्यूज 18 से बातचीत करते हुए कहा है कि Bihar सरकार को शिक्षकों के लिए दिया गया ये फरमान बेतुका है। उन्होंने कहा, जहां पूरा देशवासी एक तरफ Holi के जश्न में अपने परिवार दोस्तों के साथ मौज मस्ती करते नजर आ रहे हैं, वहीं स्कूल के शिक्षक अपने परिवार बच्चों को छोड़कर स्कूल में अपना समय व्यतीत कर रहे हैं। Bihar सक्षमता परीक्षा का रिजल्ट जल्द होगा जारी। Bihar सक्षमता परीक्षा का रिजल्ट जल्द जारी होगा। Bihar विद्यालय परीक्षा समिति ने इस बारे में सूचना दी है। बोर्ड अध्यक्ष आनंद किशोर ने बोर्ड के अध्यक्ष आनंद किशोर ने कहा है कि अप्रैल के पहले सप्ताह में रिजल्ट जारी किया जाएगा। मालूम हो कि शिक्षकों को राज्य कर्मी का दर्जा देने के लिए सक्षमता परीक्षा का आयोजन हुआ था। बीएसईबी में 26 फरवरी से 6 march तक राज्य के अलग अलग केंद्रों पर परीक्षा का आयोजन किया गया था। इसके बाद अब Bihar बोर्ड की ओर से रिजल्ट की घोषणा की जाएगी। इस शिक्षक वेबसाइट W W W dot B S E B Sakshamta dot com slash log in पर चेक कर सकेंगे। Bihar में कई शिक्षकों को नौकरी से हटाने का आदेश। Bihar के नवादा में निगरानी विभाग की जांच हुई है। इसमें बड़ा खुलासा हुआ है और कई शिक्षक दोषी पाए गए हैं। इसके बाद शिक्षकों को नौकरी से बर्खास्त करने के लिए शिक्षा विभाग ने आदेश दिया है। वहीं अभियुक्त बनाए गए शिक्षकों के खिलाफ शिक्षा विभाग ने नाराजगी जाहिर की है। दोषी पाए गए नियोजित शिक्षकों को सेवा पंद्रह दिनों में अंदर समाप्त करने का आदेश दिया है। इसके अलावा इनकी रिपोर्ट भेजने की भी बात कही गई है। प्राथमिक शिक्षा निदेशक मिथिलेश मिश्रा ने इसे लेकर जिला शिक्षा पदाधिकारी को पत्र भेज दिया है। मालूम हो कि चालीस नियोजित शिक्षकों के प्रमाण पत्र जांच में निगरानी ने दोषी पाया था। इसके बाद इनके खिलाफ कार्रवाई का आदेश है।
पूर्व सांसद आनंद मोहन ने कांग्रेस पर साधा निशाना। पूर्व सांसद आनंद मोहन ने कांग्रेस पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा है कि कांग्रेस अब आरजेडी के ड्राइंग रूम में गुलदस्ता बन चुकी है। कांग्रेस के नेताओं के कमजोर होने पर उनकी पार्टी के नेताओं को विचार करनी चाहिए। आनंद मोहन ने आगे कहा है कि कांग्रेस की यह स्थिति आरजेडी की ही बनाई हुई है। इस बात को कांग्रेस को समझना चाहिए। पार्टी के नेताओं को आत्मचिंतन करने की आवश्यकता है। दरअसल इन दिनों कांग्रेस और आरजेडी के बीच तकरार देखने को मिल रही है। इसी को लेकर पूर्व सांसद आनंद मोहन ने तंज कसा है और अपनी प्रतिक्रिया दी है। बक्सर से Ashwini Choubey का टिकट कटने की बीजेपी ने बताई वजह। बक्सर से Ashwini Choubey का टिकट कटने की बीजेपी ने वजह बताई है। दरअसल बक्सर से बीजेपी के उम्मीदवार मिथिलेश तिवारी ने बयान दिया है। उन्होंने एबीपी न्यूज से बातचीत के दौरान कहा है कि बीजेपी आला कमान को धन्यवाद कि मुझे बक्सर से उम्मीदवार बनाया। जीत को लेकर 200 प्रतिशत आश्वस्त हूं। बक्सर श्री राम की शिक्षा स्थली रही है। अलग अलग चुनावों में बीजेपी उम्मीदवारों के प्रचार में उन्नीस सौ पंचानवे से मैं बक्सर जाता रहा हूं। बक्सर में पार्टी के संगठन के लिए काम किया है। बक्सर को बहुत अच्छे से समझता और जानता हूं। Ashwini Choubey का टिकट कटने पर मिथिलेश तिवारी ने कहा था कि Ashwini Choubey बीजेपी से सांसद है। पार्टी ने उनके लिए अब कुछ अलग सोच रखा होगा, इसलिए इस बार मुझे मौका दिया जा रहा है। किसी समय बक्सर से लाल मुनि चौबे लगातार बीजेपी के सांसद हुआ करते थे। उनके बाद Ashwini Choubey को मौका दिया गया था। अब मुझे मौका दिया गया है। सीट बंटवारे से पहले आरजेडी के सिंबल देने पर कांग्रेस ने दिया बयान। सीट बंटवारे से पहले आरजेडी के प्रत्याशी को सिंबल देने पर कांग्रेस का बयान सामने आया है। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश सिंह ने कहा है कि पार्टी का सिंबल वापस भी हो सकता है। महागठबंधन में सीट शेयरिंग को लेकर जल्द ही आधिकारिक बयान दिया जाएगा। अभी सीट बंटवारे का आधिकारिक ऐलान नहीं किया गया है। जल्द ही आधिकारिक ऐलान किया जाएगा और बातचीत अच्छे दौर में चल रही है। अखिलेश सिंह ने कहा है कि कांग्रेस पार्टी का अपना एक महत्व है। कांग्रेस का राष्ट्रीय महत्व बहुत बड़ा है और हम लोग राष्ट्रीय स्तर पर चुनाव लड़ते हैं। चिराग पासवान ने पशुपति पारस को लेकर दिया बयान। जमुई से सांसद और एलजेपीआर के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान ने बयान दिया है। उन्होंने अपने चाचा पशुपति पारस को लेकर बयान दिया है और कहा है कि मेरे घर में बड़े फैसले लेते हैं। अगर वो एक होने का फैसला लेते हैं तो उनका फैसला स्वीकार होगा। ऐसे में परिवार और पार्टी से अलग होने का फैसला चाचा ने लिया था, तो उनका जो भी फैसला होगा उसे माना जाएगा। निर्णय उनको ही लेना है। उन्होंने कभी मुझे अपना खून मानने से इनकार कर दिया था। आज वो जो फैसला लेंगे मैं अपने सर आंखों पर रखूंगा। चिराग पासवान ने यह भी कहा है कि वो हाजीपुर को देश और दुनिया में स्तर पर नंबर वन बनाने का काम करेंगे। बक्सर में Ashwini Choubey के समर्थकों ने मिथिलेश तिवारी का किया विरोध। बक्सर में Ashwini Choubey के समर्थकों ने मिथिलेश तिवारी का किया विरोध। बक्सर में Ashwini Choubey के समर्थकों ने लोकसभा चुनाव में बीजेपी के प्रत्याशी मिथिलेश तिवारी का विरोध किया है। दरअसल सोशल मीडिया के माध्यम से एनडीए के उम्मीदवार मिथिलेश तिवारी का बीजेपी के गुट ने विरोध किया है।
इनकी मांग है कि बाहरी प्रत्याशी को हटाकर लोकल उम्मीदवार को मौका दिया जाए। इस पर बक्सर सांसद और केंद्रीय मंत्री Ashwini Choubey ने सोशल मीडिया पर एक वीडियो भी शेयर किया है और कहा है कि बक्सर सहित संपूर्ण देशवासियों को Holi के पावन पर्व की बधाई। ये पर्व बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक है। सत्य और संघर्ष ही मेरा जीवन की पूंजी रही है। सत्य और संघर्ष ही मेरे जीवन की पूंजी रही है। सत्य परेशान हो सकता है, पराजित नहीं। सभी शुभचिंतकों और समर्थकों से आग्रह है कि धैर्य बनाए रखें, सब मंगल होगा। औरंगाबाद से भाजपा के प्रत्याशी सुनील कुमार ने किया नामांकन दाखिल। औरंगाबाद से भाजपा के प्रत्याशी सुनील कुमार ने आगामी लोकसभा चुनाव के लिए अपना नामांकन दाखिल कर दिया है। निवर्तमान सांसद ने प्रथम चरण के तहत हो रहे लोकसभा आम चुनाव 2024 के लिए एनडीए की ओर से बीजेपी के लिए अपने नामांकन दाखिल किए हैं। इस दौरान उनके समर्थकों की भारी भीड़ रही। समर्थकों ने जय श्री राम के नारे भी लगाए। आपको बता दें कि सांसद सुशील कुमार सिंह ने कलेक्टोरेट के जिला निर्वाचन शाखा में जाकर अपना नामांकन पत्र दाखिल कर दिया है। ये लगातार तीसरी बार भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार हैं। नामांकन दाखिल करने के बाद सुशील कुमार सिंह ने कहा है कि जनता का प्यार और आशीर्वाद के साथ साथ पार्टी का विश्वास भी उनके साथ है। भोजपुरी गायक Gunjan Singh ने नवादा से लोकसभा चुनाव लड़ने का किया ऐलान। भोजपुरी गायक Gunjan Singh ने नवादा से लोकसभा चुनाव लड़ने का ऐलान किया है। राजद ने नवादा से श्रवण कुशवाहा को टिकट दे दिया है। वहीं भाजपा ने विवेक ठाकुर को अपना सिंबल दिया है। इसी बीच भोजपुरी गायक और अभिनेता Gunjan Singh ने नवादा से लोकसभा चुनाव लड़ने की घोषणा कर दी है। इन्होंने लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए एनआर भी लिया है। Gunjan Singh ने नाम निर्देशन के लिए पच्चीस हजार रुपए भी जमा किए हैं। आपको बता दें कि इन्होंने पहले कहा था कि चाहे जो भी हो पार्टी टिकट दे या ना दे, लेकिन मैं लोकसभा का चुनाव जरूर लड़ूंगा। वहीं अब इन्होंने एक बार फिर से लोकसभा चुनाव लड़ने की घोषणा कर दी है। सिक्योरिटी को चकमा देकर विराट कोहली से मिलने पहुंचा फैन। आईपीएल 2024 में आरसीबी ने पंजाब किंग्स को चार विकेट से हराया है। इस तरह से टीम ने जीत का खाता खोल दिया है। इस मैच में विराट कोहली ने अपना अहम योगदान दिया है। इसके अलावा दिनेश कार्तिक ने भी मैच के दौरान सभी का दिल जीत लिया। उन्होंने विनिंग रन बनाए। वहीं बेंगलोर के चिन्ना स्वामी स्टेडियम में विराट कोहली की दीवानगी देखने को मिली है। इसका एक वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल भी हो रहा है। दरअसल विराट कोहली का एक फैन सिक्योरिटी को तोड़कर उनसे मिलने के लिए मैदान में आ गया और कोहली के पैर छूने लगा। इसके बाद वो विराट कोहली को गले भी लगा लेता है। हालांकि सिक्योरिटी वहां पहुंचकर उसे ले जाती है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखा दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है गोनर शर्मा, सलमान खान, एमडी अरमान, नंद कुमार सिंह, रवि कुमार, राम नौसाद, राजा भगवान मिश्रा, राकेश मिश्रा, पवन सिंह, चंदन कुमार, संघर्ष कुमार, बाबूलाल मरांडी, रंजीत मिश्रा, सादुल्ला पालवी, उमेश ऋषिदेव, विनय कुमार, राजा कुमार, मोहम्मद जाकिर हुसैन, मनोज झा, नितेश कुमार, राजकुमार यादव, अनवर करीम खान, मुन्ना प्रसाद, अमलेश कुमार, अमलेश कुशवाहा। इसके साथ ही बढ़ते आज के सवाल की और आज का सवाल है, आपने आज Holi कैसे मनाई? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।